दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों margdarshan एनसीईआरटी श्रृंखला में आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे दसवीं कक्षा के एनसीईआरटी अर्थशास्त्र आर्थिक विकास की समझ का अध्याय चार, जो है वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था। दोस्तों वैश्वीकरण या globalization क्या है, वैश्वीकरण को संभव बनाने वाले कारक कौन से हैं, वैश्वीकरण में किस प्रकार संचार और प्रौद्योगिकी का प्रयोग किया जाता है और भारत पर वैश्वीकरण का क्या प्रभाव पड़ा है, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं दसवीं कक्षा के एनसीईआरटी अर्थशास्त्र का अध्याय चार, वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था। दोस्तों आज के विश्व में उपभोक्ता के रूप में हम में से कुछ के सामने वस्तुओं और सेवाओं के विस्तृत विकल्प हैं और दुनिया के शीर्षस्थ विनिर्माता यानी जो निर्माण करने वाले लोग हैं उनके द्वारा बनाए गए डिजिटल कैमरे, मोबाइल फ़ोन और टेलीविज़न के नए-नए मॉडल हमारे लिए आज आसानी से उपलब्ध हैं। हमेशा भारत की सड़कों पर गाड़ियों के नए मॉडल देखे जा सकते हैं और वो दिन गुजर गए जब भारत की सड़कों पर केवल अम्बेसडर और फिएट कारें ही दिखाई देती थीं। आज दुनिया भारत की सभी शीर्ष या भारत में दुनिया की सभी शीर्ष कंपनियों द्वारा निर्मित कारें आ रही हैं। दूसरे वस्तुओं के ब्रांडों में भी इसी प्रकार की वृद्धि देखी जा सकती है। कमीज से लेकर टेलीविज़न और प्रसंस्कृत फलों के रस तक सभी कुछ में पूरी वैश्विक मार्केट जो है एक तैयार हो गया है। हमारे बाजार में वस्तुओं के बहुव्यापक बहुव्यापी विकल्प अपेक्षाकृत नवीन घटना है और दो दशक पहले भी आपको भारत के बाजारों में वस्तुओं की ऐसी विविधता नहीं मिलती और कुछ ही वर्षों में हमारा बाजार पूरी तरह से बदल गया है। और हम इस तीव्र परिवर्तन को कैसे समझ सकते हैं, कौन से कारक हैं जो इन परिवर्तनों को ला रहे हैं और ये परिवर्तन लोगों का जीवन कैसे प्रभावित करते हैं, इस अध्याय में हम जानेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं अंतर्देशी उत्पादन। दोस्तों बीसवीं शताब्दी के मध्य तक उत्पादन मुख्यतः देश की सीमाओं के अंदर ही सीमित था। इन देशों की सीमाओं को लांघने वाली वस्तुओं में केवल कच्चा माल, खाद्य पदार्थ और तैयार उत्पाद थे। भारत जैसे उपनिवेशों से कच्चा माल और खाद्य पदार्थ निर्यात होते थे, तैयार वस्तुओं का आयात होता था। व्यापार ही दूरस्थ देशों को आपस में जोड़ने का मुख्य जरिया था। ये बड़ी कंपनियां जिनको कि बहुराष्ट्रीय कंपनियां या मल्टीनेशनल कंपनीज कहा जाता है, वो उनके क्या होता था, बहुराष्ट्रीय कंपनियां जो थीं उनके परिदृश्य पर उभरने से पहले का युग था। और एक बहुराष्ट्रीय कंपनी क्या होती है, जो एक से अधिक देशों में उत्पादन पर नियंत्रण अथवा स्वामित्व रखती है। बहुराष्ट्रीय कंपनियां उन प्रदेशों में कार्यालय तथा उत्पादन के लिए कारखाने स्थापित करती हैं जहां पर उन्हें सस्ता श्रम मिलता है और अन्य प्रकार के संसाधन मिलते हैं। उत्पादन लागत में कमी करने और अधिक लाभ कमाने के लिए बहुराष्ट्रीय कंपनियां ऐसा करती हैं। एक बहुराष्ट्रीय कंपनी द्वारा उत्पादन का विस्तार किस प्रकार से किया जाता है? यहाँ पर देखिए, बंगलुरु में एक कॉल सेंटर है जो पर्याप्त दूरसंचार सुविधाओं और इंटरनेट से जुड़ा हुआ है और ये विदेशी ग्राहकों को सूचना और मदद उपलब्ध कराता है। तो औद्योगिक उत्पादन करने वाली एक मल्टीनेशनल कंपनी संयुक्त राज्य अमेरिका में अनुसंधान केंद्र में अपने उत्पादों का डिजाइन तैयार करती है। उसके पुर्जे चीन में बनते हैं, फिर इन्हें जहाज़ में लादकर मैक्सिको और पूर्वी यूरोप ले जाया जाता है, जहां उपकरण के पुर्जों को जोड़ा जाता है और तैयार उत्पाद को दुनिया भर में बेचा जाता है। और इस बीच कंपनी की ग्राहक सेवा का भारत स्थित कॉल सेंटरों के माध्यम से संचालन भी किया जाता है। दोस्तों, इस उदाहरण में आप देखते हैं कि बहुराष्ट्रीय कंपनी केवल वैश्विक स्तर पर अपना तैयार उत्पाद ही नहीं बेच रही, बल्कि और महत्वपूर्ण ये है कि वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन वैश्विक स्तर पर हो रहा है, जिससे होता ये है कि उत्पादन प्रक्रिया जटिल ढंग से संगठित हुई है। उत्पादन प्रक्रिया छोटे-छोटे भागों में बटी है, दुनिया भर में फैली हुई है। और ऊपर दिए गए उदाहरण में जैसा कि आप देख सकते हैं, जान सकते हैं कि चीन एक सस्ता विनिर्माण केंद्र होने का लाभ प्रदान करता है। मैक्सिको और पूर्वी यूरोप, अमेरिका और यूरोप के बाजारों से अपनी निकटता के कारण लाभप्रद हैं और भारत में अत्यधिक कुशल इंजीनियरों की उपलब्धता है जो उत्पादन के तकनीकी पक्षों को समझ सकते हैं। यहाँ अंग्रेजी बोलने वाले शिक्षित युवक भी हैं जो ग्राहक देखभाल सेवाएं उपलब्ध करा सकते हैं। ये सभी चीज़ें बहुराष्ट्रीय कंपनी की लागत का लगभग 50 से 60% तक बचत करती हैं। इसलिए वास्तव में सीमाओं के पार बहुराष्ट्रीय उत्पादन प्रक्रिया से प्रसार से असीमित लाभ हो सकता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, एक ब्रांड लेबर पर मेड इन थाईलैंड लिखा है, लेकिन उनमें एक भी थाई उत्पाद नहीं है। हम विनिर्माण प्रक्रिया का जब विश्लेषण करते हैं तो प्रत्येक चरण में सर्वोत्तम निर्माण को देखते हैं। हम इसे वैश्विक स्तर पर कर रहे हैं, जैसे वस्त्र निर्माण में कंपनी कोरिया से सूत ले सकती है। आइए देखते हैं दोस्तों, दुनिया भर के उत्पादन को एक दूसरे से कैसे जोड़ा जाता है। सामान्यतः बहुराष्ट्रीय कंपनियां उसी स्थान पर उत्पादन इकाई स्थापित करती हैं जो बाजार के नज़दीक हो, जहां पर कम लागत पर कुशल और अकुशल श्रम उपलब्ध हो और जहां उत्पादन के अन्य कारकों की उपलब्धता सुनिश्चित हो। साथ ही बहुराष्ट्रीय कंपनी सरकारी नीतियों पर भी नज़र रखती है जो उनके हितों का देखभाल करती है। तो कुल मिलाकर इन परिस्थितियों को सुनिश्चित करने के बाद ही बहुराष्ट्रीय कंपनी उत्पादन के लिए कार्यालय और कारखानों की स्थापना करती है।
जो परिसंपत्तियां या असेट्स होते हैं, जैसे भूमि, भवन, मशीन और अन्य उपकरणों की खरीद में व्यय की गई मुद्रा को निवेश या इन्वेस्टमेंट कहते हैं। बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा किया गया निवेश विदेशी निवेश कहलाता है और कोई भी निवेश इस आशा से किया जाता है कि ये परिसंपत्तियां लाभ अर्जित करेंगी। दोस्तों, कभी-कभी बहुराष्ट्रीय कंपनियां इन देशों को स्थानीय कंपनियों के साथ संयुक्त रूप से उत्पादन करती हैं। संयुक्त उत्पाद से स्थानीय कंपनी को दोहरा लाभ होता है। पहला ये कि बहुराष्ट्रीय कंपनियां अतिरिक्त निवेश के लिए धन प्रदान कर सकती हैं, जैसे कि तीव्र उत्पादन के लिए मशीनें खरीदने के लिए, और दूसरा, बहुराष्ट्रीय कंपनियां उत्पादन की नवीनतम प्रौद्योगिकी अपने साथ ला सकती हैं। तो देखिए किस प्रकार से बहुराष्ट्रीय कंपनियों का जो कारोबार होता है वो एक देश से दूसरे देश में फैलता है। बहुराष्ट्रीय कंपनियों के निवेश का सबसे आम रास्ता स्थानीय कंपनियों को खरीदना और उसके बाद उत्पादन का प्रसार करना है। सबसे बड़ी चीज़ ये होती है कि इनके पास अपार संपदा होती है और ये कंपनियां छोटे-छोटे कंपनियों का अधिग्रहण कर लेती हैं। बहुत बड़ी अमेरिकी बहुराष्ट्रीय कंपनी कारगिल फूड्स ने परग फूड्स जैसी छोटी भारतीय कंपनी को खरीद लिया है। परग फूड्स ने भारत के विभिन्न भागों में बड़ा विपणन तंत्र तैयार किया था, जहां उसके ब्रांड काफ़ी प्रसिद्ध थे। परग फूड्स के चार तेल शोधक केंद्र भी थे, जिस पर अब कारगिल का नियंत्रण हो गया। अब कारगिल 50 लाख पैकेट प्रतिदिन निर्माण क्षमता के साथ भारत में खाद्य तेलों की सबसे बड़ी उत्पादक कंपनी है। वास्तव में कोई शीर्षस्थ बहुराष्ट्रीय कंपनियों की संपत्ति विकासशील देशों की पर जो विकासशील सरकारों के संपूर्ण बजट से अधिक होता है और ऐसी अपार संपत्ति वाली ये मल्टीनेशनल कंपनियों की शक्ति और प्रभाव बहुत अधिक होती हैं। दोस्तों, देखा जाए तो बहुराष्ट्रीय कंपनियां एक अन्य तरीके से उत्पादन को नियंत्रित करते हैं। जैसे विकसित देशों की बहुत बड़ी बहुराष्ट्रीय कंपनियां छोटे उत्पादकों को उत्पादन का आर्डर देती हैं। वस्त्र, जूते, चप्पल और खेल के सामान ऐसे उद्योग हैं जहां बड़ी संख्या में छोटे उत्पादकों द्वारा उत्पादन किया जाता है। बहुराष्ट्रीय कंपनियां इन उत्पादों की आपूर्ति करती हैं, फिर इन्हें अपने ब्रांड नाम से ग्राहकों को बेचती हैं और इन बड़ी कंपनियों में दूरस्थ उत्पादकों के मूल्य, गुणवत्ता, आपूर्ति और श्रम संतों का निर्धारण करने की प्रचंड क्षमता होती है। लुधियाना के एक बहुत बड़ी बहुराष्ट्रीय कंपनी के लिए फुटबॉल निर्माण का एक चित्र यहाँ पर दिखाया गया है। दोस्तों, हम देखते हैं कि बहुराष्ट्रीय कंपनियां कई तरह से अपने उत्पादन कार्य का प्रसार कर रही हैं और दुनिया के कई देशों की स्थानीय कंपनियों के साथ पारस्परिक संबंध स्थापित कर रही हैं। स्थानीय कंपनियों के साथ साझेदारी द्वारा आपूर्ति के लिए स्थानीय कंपनियों का इस्तेमाल करके, स्थानीय कंपनियों से निकट प्रतिस्पर्धा करके अथवा उन्हें खरीद कर बहुराष्ट्रीय कंपनियां दूरस्थ स्थानों के उत्पादन पर अपना प्रभाव जमा रही हैं और इससे दूर-दूर के स्थानों पर फैला उत्पादन परस्पर एक दूसरे से जुड़ रहा है।
दोस्तों, एक अमेरिकी कंपनी फोर्ड मोटर दुनिया के 26 देशों में प्रसार के साथ दुनिया की सबसे बड़ी मोटर गाड़ी निर्माता कंपनी है। फोर्ड मोटर उन्नीस सौ पंचानवे में भारत आई और चेन्नई के निकट सत्रह सौ एकड़ रुपए, सत्रह सौ करोड़ रुपए का निवेश करके एक विशाल संयंत्र की स्थापना की। ये संयंत्र भारत में जीप ट्रकों के निर्माता महिंद्रा एंड महिंद्रा के सहयोग से स्थापित किया गया। वर्ष 2017 तक फोर्ड मोटर्स भारतीय बाजारों में अट्ठासी हज़ार कारें बेच रही थीं, जबकि एक लाख इक्यासी हज़ार कारों का निर्यात भी भारत से दक्षिण अफ्रीका, मैक्सिको, ब्राज़ील और संयुक्त राज्य अमेरिका किया गया। कंपनी दुनिया के दूसरे देशों में अपने संयंत्रों के लिए फोर्ड इंडिया का विकास पुर्जा आपूर्ति केंद्र के रूप में करना चाहती है। तो दोस्तों, विदेश व्यापार और बाजारों का एकीकरण किस प्रकार से होता है? लंबे समय से विदेश व्यापार विभिन्न देशों को आपस में जोड़ने का माध्यम रहा है और इतिहास में आप जानते हैं कि भारत और एशिया पूर्व और पश्चिम के बाजारों से जोड़ने वाले व्यापार मार्ग उपलब्ध कराता है। विदेश व्यापार जो होता है या विदेशी व्यापार, वो घरेलू बाजारों अर्थात अपने देश के बाजारों के बाहर के बाजारों में पहुँचने के लिए उत्पादकों को एक अवसर प्रदान करता है। उत्पादक केवल अपने देश के बाजारों में ही अपने उत्पाद नहीं बेच सकते, बल्कि दुनिया के अन्य देशों के बाजारों में भी प्रतिस्पर्धा कर सकते हैं और दूसरे देशों में उत्पादित वस्तुओं के आयात से खरीदारों के समक्ष उन वस्तुओं के घरेलू उत्पादन के अन्य विकल्पों का भी विस्तार होता है। यहाँ पर देखिए गिफ्ट एंड टॉयज़, ये इम्प्रेशंस टॉयज स्पोर्ट आइटम है, जहाँ पे stationery, birthday return and gifts, courier, stationery toys and games, sport and courier. ये देखिए किस तरह से इम्प्रेशन का एक बड़ा जो है चाइनीज खिलौनों का बाजार यहाँ पे है। दोस्तों, भारत में चीनी खिलौनों का प्रभाव बहुत अधिक बढ़ गया है, क्योंकि चीन के विनिर्माताओं को भारत में खिलौने निर्यात करने का एक अवसर का पता चलता है, जहां खिलौने अधिक मूल्य पर बेचे जा रहे हैं। वे भारत को खिलौने निर्यात करना आरंभ करते हैं। अब भारत में खरीदारों के पास भारतीय और चीनी खिलौने के बीच चयन करने का विकल्प है। चीनी खिलौने सस्ते दाम के होते हैं, नए डिजाइन के होते हैं और ये खिलौने क्या है, भारत के खिलौनों से सस्ते भी होते हैं। तो इसके अलावा चीन के खिलौनों की इसीलिए मांग बढ़ी है क्योंकि ये जो है ख़रीदने में जो है कई तरह के क्वालिटी वाले हैं, कई वैरायटी इनके पास है और इनका दाम भी कम है। सामान्यतः व्यापार के खुलने से वस्तुओं का एक बाजार से दूसरे बाजार में आवागमन होता है और बाजार में वस्तुओं के विकल्प बढ़ते हैं। दो बाजारों में एक ही वस्तु का मूल्य एक समान होने लगता है। अब दो देशों के उत्पादक एक दूसरे से हजारों मील दूर होकर भी एक दूसरे से प्रतिस्पर्धा कर सकते हैं। तो विदेशी व्यापार विभिन्न देशों के बाजारों को जोड़ने और एकीकरण में सहायक होता है। यहाँ देखिए, सिले सिलाए वस्त्रों के छोटे व्यापारी बहुराष्ट्रीय कंपनियों के ब्रांड और आयात दोनों से कड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करते हैं।
अब दोस्तों, इतना सब जानने के बाद आइए अब जानते हैं वैश्वीकरण या globalization क्या है। दोस्तों, विगत दो तीन दशकों से अधिकांश बहुराष्ट्रीय कंपनियां दुनिया में उन स्थानों की तलाश कर रही हैं जो उनके उत्पादन के लिए सस्ते हों। इन देशों में बहुराष्ट्रीय कंपनियों के निवेश में वृद्धि हो रही है। साथ ही विभिन्न देशों के बीच विदेश व्यापार में भी तीव्र वृद्धि हो रही है और विदेश व्यापार का एक बड़ा भाग बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा नियंत्रित होता है। जैसे भारत में फोर्ड मोटर्स कार संयंत्र केवल भारत के लिए ही कारों का निर्माण नहीं करता, बल्कि अन्य विकासशील देशों को कारें और दुनिया भर में अपने कारखानों के लिए कार पुर्जों का भी निर्यात करता है। इस प्रकार जो अधिकांश बहुराष्ट्रीय कंपनियां होती हैं, उनका क्रियाकलाप वस्तुओं और सेवाओं का बड़े पैमाने पर व्यापार शामिल होता है। यहाँ पर देखिए, एक बच्ची कह रही कि ध्यान रहे, आप हमारी दुनिया से खेल रहे हैं, किसी दिन आपको इसकी कीमत चुना चुकानी पड़ेगी। तो जो ये बिजनेसमैन है वो कहता है वैश्वीकरण में मज़ा है। दोस्तों, अधिक विदेशी व्यापार और अधिक विदेशी निवेश के परिणाम स्वरूप विभिन्न देशों के बाजारों और उत्पादनों का एकीकरण हो रहा है। विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध और तीव्र और एकीकरण की प्रक्रिया ही वैश्वीकरण है। वैश्वीकरण को आसानी से समझें तो विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबद्ध और तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया को वैश्वीकरण कहा जाता है। बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने वैश्वीकरण की प्रक्रिया में मुख्य भूमिका निभाई है और विभिन्न देशों के बीच अधिक से अधिक वस्तुओं और सेवाओं का निवेश और प्रौद्योगिकी का आदान प्रदान हो रहा है और अभी हाल के एक दो दशक में ये प्रक्रिया और भी तेज़ी से बढ़ी है। दोस्तों, वैश्वीकरण को संभव बनाने वाले कारक कौन-कौन से हैं? तो प्रौद्योगिकी में तीव्र उन्नति वह मुख्य कारक है जिसने वैश्वीकरण की प्रक्रिया को उत्प्रेरित किया। जैसे विगत 50 वर्षों में परिवहन प्रौद्योगिकी में बहुत उन्नति हुई है। इसने लंबी दूरियों को दूरियों तक वस्तुओं की तीव्रतर आपूर्ति को कम लागत पर संभव बनाया है। यहाँ पर देखिए, वस्तुओं के परिवहन के लिए कंटेनर्स का प्रयोग किया जाता है। वस्तुओं को कंटेनर में रखा गया है जिससे इन जहाज़ों, रेलवे, वायुयान और ट्रकों पर बिना क्षति के लादा जा सकता है। कंटेनरों से ढुलाई लागत में भारी बचत हुई है। माल को बाजारों तक पहुँचने में जो गति है तीव्र हुई है और समय कम लगता है। वायु यातायात की लागत में गिरावट आई है और इसके कारण वायु मार्ग से अधिक मात्रा में वस्तुओं का परिवहन संभव हुआ है। वैश्वीकरण को संभव बनाने में यातायात के अलावा सूचना और संचार प्रौद्योगिकी का बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा है। टेलीविज़न, दूरसंचार, कंप्यूटर और इंटरनेट के क्षेत्र में प्रौद्योगिकी में द्रुत गति से परिवर्तन हुआ है और बहुत सारी सुविधाएँ जैसे टेलीग्राफ, टेलीफोन, मोबाइल फ़ोन और फैक्स का दुनिया भर में एक दूसरे से संपर्क करने, सूचनाओं को तत्काल प्राप्त करने और दूरवर्ती क्षेत्रों से संवाद करने में प्रयोग किया जाता है। ये सुविधाएँ संचार उपग्रहों के द्वारा सुगम हुई हैं। जैसा कि आप जानते हैं, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में कंप्यूटर का प्रवेश हो गया है और आप बहुत कम समय में इलेक्ट्रॉनिक मेल से सूचनाएं मंगा सकते हैं और उससे कई सारी चीज़ें भेज भी सकते हैं। दोस्तों, सूचना और प्रौद्योगिकी वैश्वीकरण में किस प्रकार उपयोग की गई है, आइए जानते हैं। लंदन के पाठकों के लिए प्रकाशित एक समाचार पत्रिका की डिजाइनिंग और छपाई दिल्ली में की जानी है। पत्रिका का पाठ्य विषय इंटरनेट के द्वारा दिल्ली कार्यालय को भेज दिया जाता है। उसका उपयोग करके, इन सुविधाओं का उपयोग करके लंदन कार्यालय से पत्रिका की डिजाइन के बारे में निर्देश प्राप्त करते हैं और डिजाइन तैयार करने का काम कंप्यूटर पर किया जाता है। छपाई के बाद पत्रिकाओं को वायु मार्ग से लंदन भेजा जाता है। यहाँ तक कि डिजाइन और छपाई के पैसे का भुगतान इंटरनेट बैंकिंग यानी ई बैंकिंग के द्वारा लंदन के एक बैंक से दिल्ली के एक बैंक को तत्काल कर दिया जाता है। यहाँ पर देखिए, एक लड़की कह रही है, यह बहुत अच्छी पत्रिका लग रही है, लेकिन मेरी पाठ्य पुस्तिका की छपाई ऐसी क्यों नहीं है, मैं अपनी पुस्तक में बड़ी मुश्किल से शब्दों को पढ़ सकती हूँ। तो उसके पिताजी कहते हैं, नहीं मेरे बच्चे, ये छपाई मशीन आम भारतीय के लिए नहीं है। आइए जानते हैं विदेशी व्यापार और विदेशी निवेश का उदारीकरण। दोस्तों, जैसे हमने देखा कि भारत में चीनी खिलौने के आयात वाला जो का, काम है, ये भारत सरकार खिलौनों के आयात पर कर अगर जो लगा दे तो क्या होगा? इससे ये होगा कि जो इन खिलौनों को आयात करना चाहते हैं उन पर कर का बोझ पड़ेगा, कर देना पड़ेगा। कर के कारण खरीदारों को आयातित खिलौनों से की अधिक कीमत चुकानी पड़ेगी। चीन के खिलौने अब भारत के बाज़ारों में इतने सस्ते नहीं रह जाएंगे और चीन उनका आयात स्वतः ही कम हो जाएगा। भारत में खिलौना निर्माता अधिक समृद्ध हो जाएंगे। आयात पर कर व्यापार अवरोधक का एक उदाहरण है, इसलिए अवरोधक इसे कहा जाता है क्योंकि ये कुछ प्रतिबंध लगाता है। स्वतंत्रता के बाद भारत सरकार ने विदेश व्यापार और विदेशी निवेश पर प्रतिबंध लगा रखा था और 1950 और 60 के दशक में उद्योगों का उदय हो रहा था। इस अवस्था में आयात से प्रतिस्पर्धा इन उद्योगों को बढ़ने नहीं देती। इसलिए भारत ने न केवल अनिवार्य चीज़ें जैसे मशीनरी, उर्वरक, पेट्रोलियम के आयात की अनुमति दी थी और सभी विकसित देशों ने विकास के प्रारंभिक चरण में घरेलू उत्पादकों को विभिन्न तरीकों से संरक्षण दिया है। दोस्तों, भारत में उदारीकरण का प्रारंभ करीब 1991 के आरंभ में हुआ था। सरकार ने ये निश्चय किया, भारतीय उत्पादकों के लिए विश्व के उत्पादकों से प्रतिस्पर्धा करने का समय आ गया है और ये महसूस किया गया कि प्रतिस्पर्धा से देश के उत्पादकों के प्रदर्शन में सुधार होगा, क्योंकि वो अपनी गुणवत्ता में सुधार करेंगे तो वैश्विक स्तर पर उनकी वस्तुओं की भी मांग बढ़ेगी। इसलिए विदेश व्यापार और विदेशी निवेश पर से अवरोधों को काफ़ी हद तक हटाया गया। वस्तुओं का आयात निर्यात सुगमता से किया जा सकता था और विदेशी कंपनियां यहां अपने कार्यालय और कारखाने स्थापित कर सकती थीं। सरकार द्वारा अवरोधों और प्रतिबंधों को हटाने की प्रक्रिया उदारीकरण के नाम से जानी जाती है।
व्यापार के उदारीकरण से व्यवसायियों को मुक्त रूप से निर्णय लेने की अनुमति मिली है कि वे क्या आयात या निर्यात करना चाहते हैं, और सरकार पहले की तुलना में कम नियंत्रण करती है और इसलिए उसे अधिक उदार कहा जाता है। आइए इसी संबंध में जानते हैं डब्ल्यूटीओ या विश्व व्यापार संगठन क्या है। दोस्तों, विश्व व्यापार संगठन बहुत ही महत्वपूर्ण संस्था है जो दुनिया भर के व्यापार का निरीक्षण और परीक्षण करती है। डब्ल्यूटीओ एक ऐसा संगठन है, इसका ध्येय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को उदार बनाना है। विकसित देशों की पहल पर शुरू किया गया विश्व व्यापार संगठन अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से संबंधित नियमों को निर्धारित करता है और ये देखता है कि इन नियमों का पालन हो। और वर्तमान में दुनिया के कई सारे देश विश्व व्यापार संगठन के सदस्य हैं। विश्व व्यापार संगठन सभी देशों को मुक्त व्यापार की सुविधा देता है, लेकिन व्यवहार में ये देखा गया है कि विकसित देश अनुचित ढंग से व्यापार अवरोधों को बरकरार रखते हैं और इससे कहीं न कहीं विकासशील देशों को नुकसान और विकसित देशों को फायदा होता है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, किस प्रकार से व्यापार व्यवहारों पर वाद विवाद होता है। भारत में अधिकांश रोजगार और सकल घरेलू उत्पाद का महत्वपूर्ण भाग कृषि क्षेत्र से आता है। इसकी तुलना में विकसित देश या डेवलप्ड कंट्रीज जैसे अमेरिका में सकल घरेलू उत्पाद में कृषि का हिस्सा मात्र एक प्रतिशत और कुल रोजगार में दशमलव पाँच प्रतिशत है। फिर भी अमेरिका के कृषि क्षेत्र में कार्यरत इतने कम प्रतिशत लोग भी अमेरिकी सरकार से उत्पादन और दूसरे निर्यात करने के लिए बहुत अधिक धनराशि प्राप्त करते हैं। तो इसमें ये होता है कि विकासशील विकसित देशों की सरकारों का सवाल कर रहे हैं कि हमने विश्व व्यापार संगठन के नियमों के अनुसार व्यापार अवरोधकों को कम किया, लेकिन आप लोगों ने दुनिया के व्यापार संगठन के नियमों को नज़रअंदाज कर दिया और अपने किसानों को भारी धनराशि देना बरकरार रखा है। आप लोगों ने हमारी सरकारों को अपने किसानों की सहायता बंद करने को कहा, लेकिन आप स्वयं यही काम कर रहे हैं, तो क्या ये न्यायसंगत है? दोस्तों, आइए अब जानते हैं भारत में वैश्वीकरण का प्रभाव। विगत 20 वर्षों में भारतीय अर्थव्यवस्था के वैश्वीकरण ने एक लंबी दूरी तय की है। वैश्वीकरण और उत्पादकों, स्थानीय और विदेशी देशों दोनों के बीच बृहत्तर प्रतिस्पर्धा से उपभोक्ताओं को, विशेषकर शहरी क्षेत्र में धनी वर्ग के उपभोक्ताओं को लाभ हुआ है और उपभोक्ताओं के लिए पहले से ज़्यादा उत्पाद उपलब्ध हैं, ज़्यादा विकल्प हैं, गुणवत्ता और कम कीमत में वस्तु मिल सकती है। उत्पादकों और श्रमिकों पर वैश्वीकरण का एक समान प्रभाव नहीं पड़ा है। पहला ये है कि विगत 20 वर्षों में बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने भारत में अपने निवेश बढ़ाए हैं। भारत में निवेश करता उसके लिए लाभप्रद रहा है। बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने शहरी इलाकों के उद्योगों जैसे सेल फोन, मोटर गाड़ी, इलेक्ट्रॉनिक उत्पाद, ठंडे पेय पदार्थ और जंक खाद्य पदार्थों और बैंकिंग जैसी सेवाओं में निवेश किया है और इन उत्पादकों के खरीदार जो हैं अधिकतर जो अधिकतर ऐसे लोग हैं जो धनी हैं। तो इससे बहुराष्ट्रीय कंपनियां समृद्ध हुई हैं। इसके अलावा जब शीर्ष भारतीय कंपनियां बढ़ी हुई प्रतिस्पर्धा से लाभान्वित हुई हैं तो इन कंपनियों ने नवीनतम प्रौद्योगिकी और उत्पादन प्रणाली को अपनाया है और उसमें निवेश किया है। कुछ ने विदेशी कंपनियों के साथ सफलतापूर्वक सहयोग करके लाभ भी अर्जित किया है। और इससे आगे वैश्वीकरण ने कुछ बड़ी भारतीय कंपनियों को बहुराष्ट्रीय कंपनियों के रूप में उभरने में योग्य बनाया है, जैसे Tata Motors, Infosys, Ranbaxy, Asian Paint, Sundaram Fasteners और कुछ ऐसी फास्टनर्स और कुछ ऐसी कंपनियां हैं जो दुनिया वैश्विक स्तर पर अपने क्रियाकलापों का प्रसार कर रही हैं। दोस्तों, वैश्वीकरण ने सेवा प्रदाता या सर्विस प्रोवाइडर कंपनियों, विशेषकर सूचना और संचार प्रौद्योगिकी वाली कंपनियों के लिए नए अवसरों का भी सृजन किया है। भारतीय कंपनी द्वारा लंदन स्थित कंपनी के लिए पत्रिका का प्रकाशन और कॉल सेंटर इसके उदाहरण है। इसके अतिरिक्त आंकड़ा प्रविष्टि यानी डाटा एंट्री, लेखाकरण, प्रशासनिक कार्य, इंजीनियरिंग जैसी कई सेवाएं भारत जैसे देशों में अब सस्ते में उपलब्ध हैं। यहाँ पर देखिए विदेशी निवेश आकर्षित करने के लिए क्या कदम उठाए गए हैं। दोस्तों, भारत में विदेशी निवेश के लिए जो है औद्योगिक क्षेत्र, जिन्हें कि विशेष आर्थिक क्षेत्र कहा जाता है, इनकी स्थापना की जा रही है स्पेशल इकोनॉमिक जोन की, और वहाँ पर उद्योगों के लिए सुविधाजनक ढेर सारी सुविधाएं दी जाती हैं। विदेशी निवेश आकर्षित करने के लिए सरकार श्रम कानूनों में लचीलापन देती है और हाल के वर्षों में सरकार ने कंपनियों को अनेक नियमों से छूट लेने की अनुमति दी है ताकि अधिक से अधिक विदेशी निवेश आ सके और देश में जो रोजगार और उत्पादन का सिलसिला बढ़ सके। छोटे उत्पादक, प्रतिस्पर्धा करो या नष्ट हो जाओ। दोस्तों, छोटे उत्पादकों के लिए वैश्वीकरण ने बड़ी संख्या में जो है इनके लिए चुनौतियां खड़ी की हैं, क्योंकि इनको कड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ता है और कोई भी चीज़ अगर जो बहुराष्ट्रीय कंपनी बनाती है तो उसका उत्पादन इतने बड़े पैमाने पर होता है कि उसकी लागत अपने आप कम हो जाती है, लेकिन जो हमारा छोटा व्यवसायी या छोटा व्यापारी है उसकी लागत अधिक होने के कारण वो कड़ी प्रतिस्पर्धा करता है और वो कभी-कभी मार्केट से बाहर हो जाता है। दोस्तों, बैटरी, संधारित्र, प्लास्टिक, खिलौने, टायर, डेयरी उत्पाद और खाद्य तेल के उद्योग कुछ ऐसे हैं जहां प्रतिस्पर्धा के कारण छोटे निर्माताओं पर कड़ी मार पड़ी है। कई इकाइयां बंद हो गई हैं, जिससे अनेक अनेक प्रकार के जो श्रमिक हैं वो बेरोजगार हो गए हैं। भारत में लघु लघु उद्योगों में कृषि के बाद सबसे अधिक श्रमिक नियोजित हैं। प्रतिस्पर्धा और अनिश्चित रोजगार। दोस्तों, वैश्वीकरण और प्रतिस्पर्धा के दबाव ने श्रमिकों के जीवन को व्यापक रूप से प्रभावित किया है। बढ़ती प्रतिस्पर्धा के कारण जो नियोक्ता हैं इन दिनों श्रमिकों को रोजगार देने में लचीलापन पसंद करते हैं और इसका अर्थ ये है कि श्रमिकों का रोजगार अब सुनिश्चित नहीं है।
दोस्तों, कपड़ा श्रमिक जो हैं ये बहुत अधिक जो है इस मामले में वस्त्र निर्यातक फैक्ट्री में जो महिला श्रमिक काम करती हैं, यद्यप वैश्वीकरण से महिलाओं को काम के अवसर मिले हैं, लेकिन रोजगार की स्थितियां ये प्रदर्शित करती हैं कि महिलाओं को लाभ में भागीदारी समुचित रूप से नहीं मिलती है। दोस्तों, उपरोक्त कार्य परिस्थितियां, श्रमिकों की कठिनाइयां भारत की अनेक औद्योगिक इकाइयों और सेवाओं में सामान्य बात हो गई हैं और आज अधिकांश श्रमिक असंगठित क्षेत्र में नियोजित हैं। यही नहीं, संगठित क्षेत्र में क्रमशः कार्य परिस्थितियां असंगठित क्षेत्र के समान होती जा रही हैं और संगठित क्षेत्र के श्रमिकों जैसे कुछ ऐसे लोग हैं, इनको संरक्षण और लाभ नहीं मिलता जिनका वह पहले उपभोग करती हैं। दोस्तों, मामला ये उठता है कि न्यायसंगत वैश्वीकरण के लिए क्या किया जाए। तो जो अभी तक हमने पढ़ा ये है कि वैश्वीकरण सभी के लिए लाभदायक नहीं है। शिक्षित, कुशल और संपन्न लोगों ने वैश्वीकरण से मिले नए अवसरों का सर्वोत्तम उपयोग किया है। दूसरी ओर अनेक लोगों को लाभ में पर्याप्त हिस्सा नहीं मिला है। चूँकि वैश्वीकरण अब एक सच्चाई है, वैश्वीकरण को अधिक न्यायसंगत कैसे बनाया जा सकता है, इस पर बात करने की चर्चा होनी चाहिए ताकि सभी के लिए उसके लाभ मिल सकें। सरकार इसे संभव बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। नई नीतियों को केवल धनी और प्रभावशाली लोगों को ही नहीं बल्कि देश में सभी लोगों के संरक्षण के लिए कार्य करना चाहिए। सरकार ये कर सकती है कि श्रमिक कानूनों का उचित कार्यान्वयन हो, श्रमिकों को अपने अधिकार मिले, छोटे उत्पादकों को कार्य निष्पादन में सुधार के लिए उस समय तक मदद किया जाए जब तक वे प्रतिस्पर्धा के लिए सक्षम न हो जाएं, और यदि ज़रूरी हो तो सरकार व्यापार और निवेश अवरोधकों का उपयोग कर सकती है और न्यायसंगत नियमों के लिए विश्व व्यापार संगठन से समझौते भी कर सकती है। दोस्तों, इसके लिए किसी एक देश को नहीं बल्कि विकासशील देशों को संयुक्त रूप से एक साथ संघर्ष करने की आवश्यकता है। विगत कुछ वर्षों में बड़े अभियान और जनसंगठनों के प्रतिनिधियों ने विश्व व्यापार संगठन के व्यापार और निवेश से संबंधित महत्वपूर्ण निर्णयों को प्रभावित किया है। ये प्रदर्शित करता है कि जनता भी न्यायसंगत वैश्वीकरण के संघर्ष में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। यहाँ पर देखिए एन डब्ल्यू टी ओ यहाँ पर बोर्ड लगाए हैं और नियो लिबरलिज्म, तो ये हांगकांग में डब्ल्यू टी ओ के खिलाफ प्रदर्शन दो हज़ार पाँच का हो रहा है। दोस्तों, इस अध्याय में जो हमने पढ़ा कि वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था, इसका सारांश क्या है, आइए जान लेते हैं। हमने पढ़ा वैश्वीकरण की वर्तमान अवस्था क्या है। विभिन्न देशों के बीच तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया हो रही है। ये अधिकाधिक विदेशी निवेश और विदेश व्यापार के द्वारा संभव हो रहा है और बहुराष्ट्रीय कंपनियां वैश्वीकरण की प्रक्रिया में मुख्य भूमिका निभा रही हैं।
अधिक से अधिक बहुराष्ट्रीय कंपनियां विश्व के उन स्थानों को खोज रही हैं जो उनके उत्पादन के लिए ज़्यादा सस्ते हों। देशों के बीच उत्पादन को संगठित करने में प्रौद्योगिकी, विशेषकर सूचना प्रौद्योगिकी ने बड़ी भूमिका निभाई है। साथ ही व्यापार और निवेश के उदारीकरण ने व्यापार और निवेश अवरोधकों को हटाकर वैश्वीकरण को सुगम बनाया है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विश्व व्यापार संगठन ने व्यापार और निवेश के उदारीकरण के लिए विकासशील देशों पर दबाव डाला है। दोस्तों, जब वैश्वीकरण से धनी उपभोक्ता और कुशल शिक्षित और धनी उत्पादक ही लाभान्वित हुए हैं, लेकिन बढ़ती प्रतिस्पर्धा से अनेक छोटे उत्पादक और श्रमिक प्रभावित हुए हैं। इसलिए आज ज़रूरत न्यायसंगत वैश्वीकरण की है, ताकि सभी के लिए अवसरों का सृजन हो और ये सुनिश्चित हो कि जो वैश्वीकरण के लाभ हैं वो सभी को समान रूप से मिल सकें। तो ये था आज का वीडियो दोस्तों, दसवीं कक्षा के अर्थशास्त्र का चौथा अध्याय वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था। इसमें आपने बहुत ही आसान शब्दों में वैश्वीकरण के बारे में पढ़ा, इसके लाभ और हानियों के बारे में भी आपने इस अध्याय में जाना। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।